हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आपका इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। काफी लोगों ने कमेंट किया है कि एक अच्छा सेल्समैन क्या होता है, यानी कि एक अच्छा सेल्स एम्प्लॉय कैसे बने। मैं एक शॉर्ट चीज तरीका आपको बताता हूं जिससे आप एक अच्छे सेल्स पर्सन बन सकते हैं, सेल्स एम्प्लॉय बन सकते हैं, एक अच्छे बेचने वाले बन सकते हैं। अगर आपने ये वीडियो पूरा देखा तो आपको वो निचोड़ मिल जाएगा जो हमने इतने वर्षों से उसको कमाया है और उसको पता किया है। और बिल्कुल प्रूफ के साथ बताऊंगा, बहुत ही आसान है एक अच्छा सेल्स एम्प्लॉय बनना। क्या क्या गुण होने चाहिए और किस तरीके से वो बन सकता है, चलिए दोस्तों इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। देखो, एक अच्छा सेल्समैन कैसे बने, सेल्स एम्प्लॉय कैसे बने, अपने आसपास जितने भी सीनियर से पूछेंगे सभी कुछ ना कुछ अलग बताएंगे, लेकिन इसका एक सटीक फॉर्मूला है कि एक अच्छा सेल्स पर्सन क्या होता है। उसका ये सटीक फॉर्मूला है कि कोई भी कंपनी आपसे जो काम करवाना चाहती है, जो वो कहती है उसको फॉलो करके चलना है। किसी भी सिस्टम में रहना है तो उसके रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करते हुए चलना है और कुछ समय बाद आप अपने को पाएंगे कि आप एक अच्छे सेल्स एम्प्लॉय बन चुके हैं। क्योंकि सभी कंपनी का जो क्राइटेरिया है ना काम कराने का, वही फॉर्मूला सेट होता है एक अच्छे सेल्स एम्प्लॉय को बनाने में। बहुत सारे लोग कहेंगे एक अच्छा सेल्स एम्प्लॉय वो है जो किसी भी चीज को बेच दे। ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये प्रैक्टिकली तौर पर बिल्कुल भी मतलब वाजिब नहीं है, बिल्कुल भी आ, इसको हम सत्य नहीं मान सकते प्रैक्टिकली तौर पर, क्योंकि यहां पर बताया गया कि एक अच्छा सेल्समैन वो होता है जो किसी भी चीज को बेच दे। तो अगर आप किसी कंपनी के सीईओ, जो सेल्स का सीईओ होगा, उसको भी लेके आएंगे तो हर चीज को वो भी नहीं बेच सकता, लेकिन वो एक टॉप कंपनी पे सीईओ है, बहुत बड़ा उसका पैकेज है। तो यानी अगर देखा जाए तो वो एक अच्छा सेल्स पर्सन नहीं है। एक अच्छा सेल्स पर्सन का ये फॉर्मूला बिल्कुल गलत है। मैं जो मानता हूं एक अच्छा सेल्स पर्सन वो है जो कंपनी के रूल्स के फॉलो करे। कंपनी क्या कहती है कि सुबह आपको मार्केट में जाना है, शाम को आपको इतने बजे मार्केट करनी है। प्रोसेस क्या है, हर दुकान पर आपको एक टाइम देना है, दुकानदार से कम्युनिकेशन सही तरीके से बात करनी है और फुल प्रोसेस करेंगे तो आपका जो इतने घंटे का काम है सुबह नाइन टू सिक्स का, वो पूरा हो जाएगा। और इस बीच में आप सही तरीके से अपने रूट को फॉलो करेंगे, सही तरीके से दुकानदारों से बात करेंगे, ठीक है। वरना बहुत जगह मैंने देखा है कि लोग कैसे आ, बहुत जल्दी जल्दी मार्केट करते हैं। वो क्या करते हैं कि जल्दी जल्दी बाइक से गए और उन्हें कहीं जाना है दोपहर के बाद, तो बाइक से उतरते भी नहीं है, सड़क से ही पूछ लेते हैं, और लाला जी कैसे हो, आपका कुछ ऑर्डर आना है, कुछ आना है, मैं भिजवा दूं, लिख लूं, अच्छा अच्छा चलो दो पैकेट डाल दूंगा। इस तरह करके वो फुर्र से चले जाते हैं। हमने बहुत लोगों को ऐसे देखा है।
और वहाँ पर जब हम दुकानदार से पूछते हैं, अंकल जी ये किस कंपनी से है, तो ये मुझे तो पता ही नहीं, ये आता तो है लेकिन मुझे पता नहीं है, और ऑर्डर भी उन्होंने नहीं दिया, लेकिन उसने कहा कि मैं दो तीन पैकेट डाल दूँगा, दो तीन आइटम डाल दूँगा, ठीक है। तो इस तरह का एक सेल्समैन है जो हमेशा आता है लेकिन दुकानदार को पता नहीं है, ना ही उसका नाम पता है, ना ही उसकी कंपनी पता है, ठीक है। तो ये क्या है कि वो प्रोसेस से नहीं चल रहा। अगर वो सही तरीके से अपनी बाइक को खड़ा करके आता, प्रॉपर टाइम देता, दुकानदार से जैसे बात करते हैं, पहले नॉर्मल बोलचाल होती है, फिर उसके बाद ऑर्डर के बारे में बात की जाती है, तो एक वो उसको पहचानता है। तो यहीं पर हम गड़बड़ कर देते हैं। हम केवल कंपनी के नियम को फॉलो करें ना, तो एक अच्छे सेल्स एम्प्लॉय बन सकते हैं। कोई भी कंपनी एक ऐसा सेल्समैन मतलब सेल्स एम्प्लॉय नहीं चाहती जो बेचने में अच्छा हो, ऐसा बिल्कुल नहीं चाहती। ये चीज आप अपने मन से निकाल दीजिए। हर कंपनी चाहती है कि उसको बेचना बिल्कुल भी ना आता हो, लेकिन वो नियम कायदे कानून का पक्का हो, उसको सारे प्रोसेस पता हो, क्योंकि प्रोसेस तभी पता होंगे जब वो उसको फॉलो कर रहा होगा, ठीक है, फॉलो कर रहा हो तभी पता होगा। सेल अपने आप हो जाती है। जितने भी टॉप लेवल के सीईओ हैं, एम्प्लॉय हैं, जब वो ट्रेनिंग में आते हैं तो वो कहते हैं कि प्रोसेस फॉलो करो, नियम फॉलो करो, सेल अपने आप ऑटोमेटिक जनरेट होने लगेगी। लेकिन हम जब नए होते हैं तो हम यही गड़बड़ करते हैं कि हम प्रोसेस को फॉलो नहीं करते, हम ऑर्डर के पीछे भागते हैं, सेल्स करने के पीछे भागते हैं। प्रोसेस फॉलो करेंगे तो ऑर्डर जनरेट होगा। अगर आप सही तरीके से डेली का 50 कॉल करेंगे, अगर बिस्किट कंपनी में है, नमकीन कंपनी में है, 50 से 60 कॉल करेंगे सही तरीके से, सही टाइमिंग से, और प्रॉपर टाइम देंगे हर दुकानदार को, तो शाम तक वो सारी दुकानें हो जाएँगी और आपका ऑर्डर भी निकलेगा, आप ऑर्डर भी निकलेगा, तो सेल अपने आप बढ़ेगी। और जब इस प्रोसेस को आप फॉलो करते रहेंगे महीने दर महीने, सालों साल, तो वो आपकी एक पर्सनैलिटी डेवलप हो जाएगी। और जब इंटरव्यू में पूछा जाता है ना, इंटरव्यू में तो एक प्रोसेस पूछा जाता है कि आप अपना डे कैसे स्टार्ट करते हैं, आप किसी को कैसे कन्विंस करते हैं, कोई दुकानदार मना कर रहा है बार बार, उसको कैसे आप कन्विंस करके ऑर्डर लेंगे। तो एक प्रोसेस होता है। तो प्रोसेस कंपनी के फॉलो करो तो आप एक अच्छे सेल्स एम्प्लॉय बन सकते हैं। बेचना ना बेचना आपके हाथ में नहीं है।
लेकिन प्रोसेस फॉलो करेंगे तो सेल आनी कंफर्म है, कंफर्म होता है। हम जब बहुत सारे एक अच्छ, आ, बहुत अच्छे और एजुकेटेड, बहुत एज हो गई है, ऐसे सेल्स एम्प्लॉय से बात करते हैं जो कई कंपनी में जीएम रह चुके हैं, सीईओ रह चुके हैं, अब हमारी कंपनी को कंसल्ट करते हैं, तो जब उनसे मिलने का मौका होता है तो अपने जीवन का वो निचोड़ बताते हैं। वो कहते हैं कोई भी कंपनी आपको सेल्स करने के लिए नहीं रखती। हाँ, आम बोलचाल में हमारे जो मैनेजर होते हैं जो आ, आ, जब डांटते हैं तो वो केवल सेल्स की बात करते हैं क्योंकि सेल्स निकल नहीं रही। लेकिन उसके पीछे लॉजिक ये है कि सेल्स को सही प्रोसेस को फॉलो नहीं किया जा रहा मार्केट में एक सेल्स एम्प्लॉय के द्वारा। तो वो बताते हैं कि जब आप प्रोसेस फॉलो करो, सेल की चिंता छोड़ दो, सेल ऑटोमेटिक होगी। किसी भी प्रोडक्ट को आप नहीं बेचते हो, जो कंपनी का प्रोडक्ट है, जो उसकी यूएसपी है और एक प्रोसेस जो चलती है वो उस मटेरियल को बेचती है। आप सोच रहे हो कि मैं जाके बेचता हूं तो वो बिल्कुल नहीं है। कंपनी ने आपको प्रोसेस के लिए रखा हुआ है डेली नौ बजे से लड़का मार्केट में जाएगा, शाम को छह बजे तक रहेगा। डेली जब जाएगा उससे पहले वो डिस्ट्रीब्यूटर पॉइंट पे जाएगा, वहां अपना स्टॉक चेक करेगा, क्या ओल्ड स्टॉक है, क्या न्यू स्टॉक है, क्या रिक्वायरमेंट है। उस हिसाब से उसके माइंड में एक मैप बन जाएगा और उसको पता होगा कि मार्केट में किस चीज को ज्यादा बेचना है, किस चीज को कम बेचना है। और वो पूरी प्रोसेस से टाइम देके हर दुकानदार से मिलेगा, अपना रूट फॉलो करेगा और फिर जब भी उसका रिपीट रूट होगा तो वो सेल ऑटोमेटिक इंक्रीज होने लगेगी। ये एक निचोड़ है जो मैं आपको बताना चाहता था। एक अच्छा सेल्स एम्प्लॉय वो नहीं होता जो किसी भी चीज को बेच दे। बहुत सारी चीजें होती हैं मैं नहीं बेच पाता हूं, लेकिन बहुत सारी चीजें होती हैं वो बिकती हैं। तो मैं मुझे जब एनालाइज करता हूं तो मुझे पता लगता है कि ये सब प्रोसेस का खेल है। हम वही प्रोसेस ना बिकने वाली चीज में करते हैं, वही प्रोसेस जो बम्पर सेल होती है उसमें भी करते हैं। तो हम मैंने क्या किया कि प्रोसेस को फॉलो करो। किसी कंपनी में चलेगा उसका मटेरियल नहीं बिक रहा, पर प्रोसेस को नहीं छोड़ना है। नहीं बिक रहा दूसरी कंपनी में जाएंगे, उसी प्रोसेस को फॉलो करेंगे, वहां बिकेगा। आप ऐसा ट्राई करके देखो। और जितने टॉप लेवल के लोग होते हैं ना, वो ये चीज बताते नहीं है, लेकिन किसी किसी को बताते हैं जो उनके बहुत करीबी हो जाता है या उसको समझते हैं कि हाँ ये बंदा इस तरीके का है, इसको ये नॉलेज दी जा सकती है। वो नॉलेज आपको फ्री में मिल रही है। वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और हाँ, कमेंट करना ना भूलें। आपका जो भी क्वेश्चन है, जो भी डाउट्स हैं, वो कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। इससे मुझे भी पता रहेगा कि कि आपको क्या चाहिए, फिर मैं वैसी नॉलेज आपको दूंगा।